नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी सबसे छोटी बाजू की कटिंग। जैसे आपकी बाजू चौड़ाई में कम है, कपड़ा कम है और उसको आप कैसे चौड़ाई बढ़ाएंगे, तो आज मैं आपको वो ही बताऊंगी। ज़्यादातर कपड़े की चौड़ाई कम रहती है और बाजू कैसे निकालनी है वो बताऊंगी। तो अगर छोटी बाजू बनाना चाहें तो छोटी भी बना सकते हैं, बड़ी बनाना चाहें तो इसी तरीके से आपको बड़ी बनानी है। तो सबसे पहले हम अपनी बाजू का नाप ले लेंगे। ये देखिए हमारी बाजू बहुत छोटी है, यहाँ पे देखिए कितना कम कपड़ा है, बस ऊपर की साइड ही थोड़ी बड़ी है और यहाँ पे बहुत कम है। तो देखिए यहाँ पे इसकी जो लंबाई है वो तीन इंच है और यहाँ पे देखना है हमें नीचे कितना है। तो देखिए यहाँ पे नीचे एक इंच है, तैयार है पूरी एक इंच। अब हमारा ये अस्तर है तो ये चौड़ाई में कम है, डबल है। तो इसकी देखिए चौड़ाई है वो है सोलह इंच की चौड़ाई है, तो सोलह इंच के कम बैठेगी। हमने छः इंच के आरोमल लिए हैं। जैसे हमारी छत्तीस इंच की चेस्ट है तो ये मेरा Blouse है वो छः इंच के आरोमल है। तो देखिए सबसे पहले हम अपने यहाँ से जो आरोमल है उनको नापेंगे। देखिए इस तरीके से हमें नापना है कि इसका हमें कपड़ा कितना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए नौ इंच हो रहा है, तो यानी कि हमें अठारह इंच चाहिए। इस तरीके से नापना है, इस तरीके से। तो नौ इंच है तो इसका डबल करेंगे तो अठारह इंच होगा। तो हमें कपड़े की चौड़ाई चाहिए अठारह इंच की और ये कपड़े की चौड़ाई है वो सोलह इंच की है। तो अब इसको हम डबल करेंगे तो हमें इस तरीके से डबल करना है, इस तरीके से। बस हमें नौ इंच रखना है। ये देखिए नौ इंच होना चाहिए। तो यहाँ पे इसको डबल किया है यहाँ तक। ये हमारे पीछे के पल्लर हैं और वो आगे के पल्लर रहेंगे। जो हमारा जोड़ आएगा वो पीछे की साइड आएगा। अब हम ऊपर की साइड देखिए यहाँ पे तीन इंच है तो चार इंच का निशान लगा लेंगे। अब यहाँ पे लगाएंगे हम कटिंग का निशान। तो देखिए हमारा यहाँ पे एक इंच है, ये देखिए ये बाजू है वो एक इंच है नीचे की साइड चौड़ाई में, नीचे की साइड यहाँ पे एक इंच है तो हम यहाँ पे दो इंच रख लेंगे। तो यहाँ पे हम ये दो इंच रखेंगे इस तरीके से और ऊपर की साइड ले जाएंगे इस तरीके से। अब कटिंग हो गई। अब यहाँ पे हमें एक टुकड़ा लगाना है, ये कटिंग का जो कपड़ा है वो लगा लेंगे। ये हमारा टुकड़ा लग गया और सिलाई से जोड़ के भी बताऊंगी कैसे जोड़ना है। अब हमारा जो साड़ी का कपड़ा है उसको रखेंगे डबल करके। तो जैसे हमने अठारह इंच की चौड़ाई लेनी है तो यहाँ पे हम अठारह इंच की चौड़ाई ले लेंगे।
चार इंच की लंबाई। अब इसमें हमारा जोड़ नहीं आया है और अस्तर में ही जोड़ आया है। अब मैं इसको जोड़ के बताऊंगी कैसे इसकी चौड़ाई बढ़ जाती है। अगर आपका कपड़ा छोटा है तो इसी तरीके से आपको चौड़ाई बढ़ानी है। तो अब मैं आपको इसकी Stitching बताती हूँ। अब देखिए इस तरीके से है, तो हमें यहाँ पे टुकड़ा लगाना है। अब ये टुकड़े हैं, इसको यहाँ पे जोड़ लेंगे। अब देखिए इस तरीके से हमें जोड़ना है कि ये दोनों इस तरीके से आ जाएं पीछे की साइड, ये पीछे का पल्ला रहेगा, इस तरीके से जोड़ना है। अब नौ इंच की यहाँ पे हम चौड़ाई रखेंगे तो इंची टेप से नाप लेंगे। यहाँ पे हमें नौ इंच रखना है। अब देखिए दोनों साइड यानी अठारह इंच की चौड़ाई है और दोनों साइड कटिंग हो गई। अब देखिए अब ये बाजू को नापेंगे तो देखिए यहाँ पे अठारह इंच की चौड़ाई हो रही है। अब हमारा जो साड़ी का कपड़ा है वो जोड़ लेंगे। अगर हमारा साड़ी का कपड़ा कम है तो उसमें भी हमें इसी तरीके से जोड़ लगाना है, क्योंकि कुछ लोग नए हैं तो वो बाजू नहीं निकाल पाते हैं, कपड़ा कम होता है। तो इस तरीके से इसको रखेंगे। अब इसके बाद हम यहाँ पे भी सिलाई लगा लेंगे। अब सिलाई लगाने के बाद हम इसको डबल करके बीच में निशान लगाएंगे। अब ये जैसे हमारी ये लेस है इसको लगाना है। यहाँ से इसको आधा आधा कर लेंगे दोनों बाजू के लिए। अब ये लेस लगा ली। अब हम इसको बराबर करके बाजू को जोड़ेंगे।
अब हमें क्या करना है, हमारी जो फिटिंग की सिलाई है इसको थोड़ा सा खोल लेंगे और ये जोड़ लगा हुआ है वो हमारा अस्तर का पीछे की साइड आएगा। अब बाजू लगाने के बाद अब हम बाजू की जो मोहरी है उसकी फिटिंग कर लेंगे। अब इसके बाद हम यहाँ पे इसको रखेंगे और यहाँ पे फिटिंग का निशान लगा लेंगे और जो हमारी ये फिटिंग की सिलाई है उसमें इस तरीके से जोड़ देंगे। अब ये बाजू लग गई। अब इसी तरीके से हम दूसरी बाजू लगा लेंगे। देखिए कितनी छोटी बाजू है। तो जितनी जैसे आपको चौड़ाई बढ़ानी है तो इसी तरीके से आपको टुकड़ा लगाना है। ये बात का आपको ध्यान रखना है कि अगर हमें 18 इंच की चौड़ाई चाहिए तो हम इसी तरीके से एक साइड टुकड़ा आ जाएगा पीछे की साइड, आगे की साइड तो पूरा प्लेन रहेगा। तो इसी तरीके से आप चौड़ाई बढ़ा के बाजू बड़ी आसानी से लगा लेंगे। तो अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमें नीचे कमेंट करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।